अधे इसके क्या-क्या उप्योग में लाई जा सकते हैं और क्या इसके सास्तवर्धक गुण हैं इस सारी चीजें बताऊंगी पहले मैं यह बताना चाहूंगी कि आप सभी को हमारे इस्थानी कारिकास्तकार इस कैमोमाईल को नौमबर के महिने में इसके बीजों का बीजा रोपन कर दिया जाता है फिर जिन्वरी में पहुंच तैयार होने के कैमोमिल के सास्तवर्धक गुण हैं उनको में आगे आप मेरी वीडियो के साथ बने रहें मैं आपको बताती हूं साती आप सभी को बताना चाहूंगकि कि हमारे खेट बहुत दूर है मैं अब आपको अपने ख्यतों में ले चलती हूं और उसके बेनेफ़ीद भी बताऊंगे और इससे पहले मैं आपको दिखाती हूं Jim आपने चहतों में भी इस तरह से बीज जहां पर गिरते हैं तुल्सी का बीज तैयार हो रहा है उसी के साथ यहाँ पर कैमोमिल के पौंद भी तैयार हो रहा हुए हैं उनमें फलावरिंग हो चुकी है इन फूलों की ही कैमोमिल टी बनाई जाती है यह देखिए आप देख रह अब ले चलती हूं में चैप pref prof where चैपמה के में गेज ले चलती हूं किस तरह से हम गाहिक का तरफ लेख्टि और किस्तरी करते हैं और किस तरह से हमारे खेतों में ग्रम लगी रहती है यह आप से त्यार हो चुकी है अब हम दिखाएंगे आपको कैमोमील की खेती पूर्णता जैविक है इसकी खेती बंजर भूम में भी की जा सकती है जानवरों से इसको नुकसान नहीं है यह बगीचों के बीच में भी उत्पादित की जा सकती है हम कैमोमाईल को चाय वह फेश स्क कान को दूर करती है तो अच्छी नीत के लिए भी लापकारी है कैमोमील मधुमे में लापकारी है तो साथ में आतों के दर्द को भी दूर करती है तो चा के लिए लापकारी है साथी साथ माहवारी में होने वाले दर्द को भी कम करती है यह महलाओं की उम्र को भी बढ़ात पर संपर्क करें धन्यवाद आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में सेयर करें धन्यवाद